हेलो एवरीवन, सो दोस्तों आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं हिंदी व्याकरण के कुछ क्वेश्चन। और दोस्तों हमारा एक ही मकसद रहता है कि आपको कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों को कवर करवाया जा सके, ठीक है, यही हमारा मकसद रहता है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। इसमें हिंदी व्याकरण के कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे, इनको हम डिस्कस करेंगे और इनके आंसर इनके आंसर हम फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही आपको बताएंगे। यदि किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें दिया गया है, क्या क्वेश्चन है? मनोहर का संधि विच्छेद कीजिए। मनोहर का क्या संधि विच्छेद होगा? तो इसका राइट आंसर बन जाएगा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, मनह प्लस हर, ठीक है। मनोहर का संधि विच्छेद इस तरह से होगा। अब यहाँ से आपने कौन कौन से शब्द ध्यान में रखने हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। कौन कौन से शब्द यहाँ से पूछे जा चुके हैं आपके एग्जाम में? तो पहला है आपका निर्झर। निर्झर की बात की जाए, निही प्लस झर, इसका संधि विच्छेद इस तरह से होगा। उसके बाद भब प्लस ईस, भवेश का संधि विच्छेद इस तरह से होगा। सत प्लस जन, सत सज्जन का संधि विच्छेद इस तरह से होगा, ठीक है। त के पैरे में हलंत होता है, ठीक है। मनह प्लस योग की बात की जाए तो मनयोग पूछा जा चुका है, ठीक है। यश, यशोधरा की बात की जाए, यश, यश प्लस धरा, यशोधरा का संधि विच्छेद इस तरह होगा। पुनः प्लस जन्म, पुनर्जन्म का संधि विच्छेद इस तरह से होगा, ये भी पूछा जा चुका है। गै प्लस अन की बात की जाए, गायन संधि विच्छेद इस तरह से होगा। उत प्लस योग, उद्योग का संधि विच्छेद इस तरह से होगा। उत प्लस नति की बात की है तो उन्नति इस तरह से इसका संधि विच्छेद होगा। ये शब्द आपने ध्यान में रखने हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आगे है नभचर में समास। नभचर में क्या समास होगा? नभ में चरने वाला, मतलब कि इसमें तत्पुरुष समास बनेगा। ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें सेकंड पद क्या है, प्रधान है, ठीक है। अब यहाँ से बात की जाए तत्पुरुष से और कौन कौन से शब्द पूछे जा चुके हैं। एक निशाचर पूछा जा चुका है, राष्ट्रपति पूछा जा चुका है, मन चाहा पूछा जा चुका है, राजनाथ पूछा जा चुका है, राजगृह, राजभवन और राजपूत, राजपुरुष, राजपुरुष भी पूछा जा चुका है, ठीक है। ये तत्पुरुष से बनने वाले शब्द है, ठीक है, तत्पुरुष समास से बनने वाले हैं, ठीक है। बहुरूपी की बात की ना तो पहला पद ना ही दूसरा पद कोई अन्य अर्थ निकलता है। तो बहुरूपी में कौन कौन से, एक तो दशानन, ठीक है, एक है आपका पीताम्बर, एक है चतुर्भुज, एक है चक्रधर और एक है अल्पबुद्धि। ये सभी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। द्वंद्व की बात ये, इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं, जैसे घर और आंगन, लेन देन, धर्मार्थ, धर्म, धर्माधर्म भी आपका ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है पटवारी के एग्जाम में, ठीक है। हरिशंकर की बात की है, इसमें भी द्वंद्व समास है। अव्ययीभाव की बात की है, इसमें पूर्व पद प्रधान होता है और पहले पद की बात की जाए तो इसमें क्या होता है, उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है। बेशक हो गया, जैसे व्यर्थ हो गया, निर्झर हो गया, एका एक हो गया और प्रतिगृह, प्रतिगृह क्या है आपके ये अव्ययीभाव समास के उदाहरण है। ये आपने ध्यान में रखने हैं, ये किसी ना किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आगे है एक का विशेषण होगा। 170 की बात की है, एक का विशेषण क्या होगा, इसका राइट आंसर बनेगा इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन सी, एकांकी क्या होगा, एक का विशेषण होगा। अब विशेषण की बात आई है तो और विशेषण देख लेते हैं कौन कौन से विशेषण आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। पहले तो ऑप्शन देख लेते हैं। एक का अनेक आपका विलोम बनता है, एक का अनेक क्या बनता है, विलोम बनता है, ये आपने ध्यान में रखना है। और एकत्र की बात की है तो एकत्र का विकीर्ण क्या होता है, विलोम होता है। अब विशेषण की बात करेंगे, प्रेम का प्रेमी विशेषण होता है, पाप का पापी विशेषण होता है, नोक का नुकीला विशेषण होता है, ये पूछा जा चुका है। भार का भारी विशेषण होता है, ये भी पूछा जा चुका है। कुल का कुलीन पूछा जा चुका है। विश्वास का विश्वस्त क्या होता है, विशेषण होता है। तेजस, तेज का तेजस्वी क्या होता है, विशेषण होता है। यज्ञ का याज्ञिक होता है और यश का यशस्वी होता है और मोटा का मोटाई विशेषण होता है। तीन का तीसरा होता है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। एक पक्ष का पाक्षिक आपने ध्यान में रखना है, वो भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। अब बात करते हैं अगला पेपर। अगले पेपर में क्या क्वेश्चन है, पहला, जिसकी उपमा ना हो के लिए एक शब्द क्या बनेगा, ऑप्शन आपका सेकंड सही हो जाएगा, अनुपम, ठीक है, अनुपम हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो गया। अब यहाँ से आपने कौन कौन से शब्द ध्यान में रखने हैं, जहां पहुंचा ना जा सके उसे अगम्य कहते हैं, जिसके समान कोई दूसरा ना हो उसे अद्वितीय कहते हैं, जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए उसे अभीष्ट कहते हैं, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। आशा से परे की बात की है तो आशातीत कहा जाता है, जिसका जन्म पहले हुआ उसे अग्रज कहा जाता है, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपके पास, अगला क्वेश्चन क्या है आपके पास, तो अगले क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि उसकी गाय काली है, इसमें कारक पूछा गया है। कारक क्या पूछा है कि कारक पूछा है, इसमें कौन सा संबंध कारक बनेगा, उसकी गाय क्या है, काली है, ठीक है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ से। अब यहाँ से अगला क्वेश्चन है आपके पास, शुष्क का विपरीतार्थक मतलब कि विलोम शब्द पूछा गया है, तो इसमें बनेगा आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, आर्द्र, ठीक है, ऑप्शन डी सही हो गया। अब यहाँ से आपने ध्यान में अर्पण का ग्रहण क्या होगा, ग्रहण, अर्पण का ग्रहण क्या होगा, विपरीतार्थक विलोम शब्द होगा। अवकाश का अनुवाद, अनवकाश क्या होगा आपका, विलोम शब्द होगा। अनुकूल का प्रतिकूल विलोम शब्द होगा। ये शब्द आपने ध्यान में रखने हैं। उसके बाद शुद्ध शब्द की बात की जाए तो इसमें आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अभिषेक इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद लौकिक का लौकिक इस तरह से होगा, शुद्धि शब्द। बिरहणी की बात की तो बिरहिणी होता है। शमशान की बात की जाए तो स इसमें आधा होता है, शुरू वाला स इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। आगे आंख का अंधा नाम नए सुख कहावत का अर्थ क्या होगा, गुण के विपरीत नाम, ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। आंख का तारा होना, अति प्रिय व्यक्ति होना, ये आपने मुहावरा ध्यान में रखना है, ठीक है। उसके बाद संज्ञा शब्द आपको बताना है, संज्ञा शब्द इसमें से कौन सा है, तो संज्ञा शब्द आपका बच्चा हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा कि संज्ञा शब्द बच्चा है, क्योंकि बच्चे का जो बचपन होगा ये भाववाचक संज्ञा बनती है, ठीक है। बच्चा क्या है, बच, आपकी संज्ञा है। लड़का आपकी संज्ञा है और लड़कपन इसकी भाववाचक संज्ञा है। बालक आपका संज्ञा है, बालकपन इसका भाववाचक संज्ञा है। मीठा का, मीठा का मिठास हो जाएगा, मीठा क्या है आपकी संज्ञा है। मधु क्या है आपकी संज्ञा है और मधुरता विशेष भाववाचक संज्ञा है।
और मरना आपकी संज्ञा है, मरण क्या है आपकी भाववाचक संज्ञा है। सज्जन का सज्जनता भाववाचक संज्ञा बनेगा, भार का भारीपन भाववाचक संज्ञा बनेगा, सेवक का से, सेवक का सेवा क्या बनेगा, भाववाचक संज्ञा बनेगा, ठीक है। और बात की जाए मनुष्य का क्या बनेगा, मनुष्यता भाववाचक संज्ञा बनेगा, और ठगना का ठगी पूछा जा चुका है, भाववाचक संज्ञा बनेगा, ठीक है। ये आपने ध्यान में रखने हैं। तो ये हो गए आपके हिंदी व्याकरण के कुछ क्वेश्चन जो हमने आपके साथ डिस्कस किए। बाकी धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।